नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। तो दोस्तों हम करेंगे General Aptitude के क्वेश्चंस दोस्तों, जिसमें हम प्राचीन भारत का इतिहास से दोस्तों क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो आपको दोस्तों इस वीडियो में 15 से 16 क्वेश्चन मिलेंगे सिर्फ। तो दोस्तों आप सभी क्वेश्चनों का आंसर देना। दोस्तों ये क्वेश्चनों की संख्या थोड़ी कम है, लेकिन वो आज के लिए है। दोस्तों जो आपको कल से वीडियो मिलेगी प्राचीन भारत पूरा ख़त्म कर दिया जाएगा दोस्तों क्वेश्चनों के माध्यम से। करीब 50 क्वेश्चन दोस्तों और हैं आपके लिए आएंगे प्राचीन भारत के। फिर इसके बाद दोस्तों मध्यकालीन भारत के, फिर इसी तरीके से आधुनिक भारत के दोस्तों आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। पूरी दोस्तों बड़ी बड़ी वीडियो आपको मिलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की, 50 प्लस क्वेश्चंस की दोस्तों। तो आप कंटिन्यू डेली सुबह 8 बजे दोस्तों इस वीडियो को आप देखना ना भूला करें। अब डेली दोस्तों ये आपको एक लंबी वीडियो मिलेगी जिसमें दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों को कवर किया जाएगा। फिर दोस्तों हिस्ट्री खत्म होने के बाद भूगोल पर आ जाएंगे, ज्योग्राफी पर। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें। तो प्राचीन भारत का इतिहास से क्वेश्चन है दोस्तों, तो पढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता संबंधित है, सिंधु सभ्यता संबंधित है प्राग ऐतिहासिक युग से, आदि ऐतिहासिक युग से, ऐतिहासिक युग से, उत्तर ऐतिहासिक युग से। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आदि ऐतिहासिक युग से। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप नोट करना चाहें तो दोस्तों इन क्वेश्चनों को नोट कर सकते हैं, जिससे कि आप अपना रिवीजन कर सकते हैं। कौन सी सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन मानी जाती है? कौन सी सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन मानी जाती है? माया सभ्यता, मेसोपोटामिया सभ्यता, चीन की सभ्यता, बेबीलोन की सभ्यता। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है मेसोपोटामिया की सभ्यता। मेसोपोटामिया सभ्यता दोस्तों जो सिंधु सभ्यता है उसके समकालीन मानी जाती है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, हड़प्पा नगर की खोज किसने की? हड़प्पा नगर की खोज किसने की? दयाराम साहनी, ध्रुवे, रविंद्र सिंह बिष्ट, ए जी मजुमदार। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा दयाराम साहनी। ये दोस्तों कब की थी? 1921 में। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से किसकी खेती हड़प्पावासी करते थे? निम्न में से किसकी खेती हड़प्पावासी करते थे? गेहूं, जौ, कपास, ये सभी। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ये सभी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ये सभी। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, हड़प्पा कालीन स्थल लोथल किस नदी के किनारे स्थित था? हड़प्पा कालीन स्थल लोथल किस नदी के किनारे उपस्थित था? दोस्तों सिंधु घग्गर, भोगवा, रावी। तो बताएं इसमें से सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर है भोगवा। कौन सी नदी के किनारे था दोस्तों? भोगवा नदी के। तो चलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से किस स्थान के उत्खनन में तांबे की मोहरें प्राप्त हुई थी? तांबे की मोहरें दोस्तों किस स्थान से प्राप्त हुई थी? तो लोथल से, राखीगढ़ी, कालीबंगा, हड़प्पा। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यानी कि तांबे की मोहरें दोस्तों कहाँ से मिली थी? तो हड़प्पा से। कहाँ से दोस्तों? हड़प्पा से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न स्थानों में किस एक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता से संबद्ध विख्यात वृषभ मुद्रा प्राप्त हुई थी? तो दोस्तों अब इसमें क्या पूछा? सिंधु घाटी सभ्यता से विख्यात वृषभ मुद्रा प्राप्त हुई थी। हड़प्पा, चंद्रदड़ो, लोथल, मोहनजोदड़ो। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दोस्तों इसका सही आंसर है वो हो जाएगा आपका मोहनजोदड़ो। क्या हो जाएगा दोस्तों? मोहनजोदड़ो। यानी कि वृषभ मुद्रा कहाँ से प्राप्त हुई थी? मोहनजोदड़ो। और दोस्तों तांबे की जो मोहरें थी वो कहाँ से? हड़प्पा से। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है बिना दुर्ग का एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? बिना दुर्ग का एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? कालीबंगा, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चंद्रदड़ो। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा चंद्रदड़ो। कौन सा था दोस्तों बिना दुर्ग का? चंद्रदड़ो। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि सिंधु सभ्यता के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा एक जल प्रबंधन के लिए जाना जाता था? जल प्रबंधन के लिए लोथल, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, धोलावीरा। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर है धोलावीरा। क्या हो जाएगा दोस्तों? धोलावीरा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख धरोहर है? निम्नलिखित में से कौन सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख धरोहर हैं? कुबड़ वाला साण, पशुपति शिव की मूर्ति, विशाल स्नानागार, ये सभी। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दोस्तों इसका सही आंसर है ये सभी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ये सभी। तो चलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी। आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी शिक्षा पर, जन्म पर, व्यवसाय पर, प्रतिभा पर। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा व्यवसाय पर। किस पर? व्यवसाय पर। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है निम्न में से किस नदी को ऋग्वेद में मातेत्मा, देवीत्मा एवं नदित्मा से संबंधित किया गया है? कौन कौन से दोस्तों, दोबारा पढ़ते हैं। यानी कि निम्न में से किस नदी को ऋग्वेद में, नदी है दोस्तों वो कौन सी है, ऋग्वेद में मातेत्मा, देवेत्मा एवं नदित्मा से संबोधित किया गया है? सिंधु, सरस्वती, विस्ता, वितस्ता, यमुना। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सरस्वती। तो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्न में से कौन सा वेद कर्मकांड प्रधान है? निम्न में से कौन सा वेद कर्मकांड प्रधान है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है यजुर्वेद। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? यजुर्वेद। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, किस वेद को भारतीय संगीत का मूल कहा जाता है? किस वेद को भारतीय संगीत का मूल कहा जाता है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाए। संगीत का मूल दोस्तों किस वेद को कहा जाता है? तो ये दोस्तों सामवेद को। किसको? सामवेद को। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है? किस वेद को, किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा अथर्ववेद। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी जादू टोना अथर्ववेद में है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके 16 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। अब आपको बताना है आपका स्कोर क्या रहा और वीडियो आपको कैसी लगी। और दोस्तों कल से आपको इसकी एक लंबी वीडियो मिलेगी जिसमें 50 प्लस क्वेश्चन होंगे, वो भी टॉपिक वाइज। जैसे कि ये दोस्तों आपको प्राचीन भारत इतिहास से मिले हैं दोस्तों। तो इसी प्रकार से दोस्तों कल और आपको यही मिलेंगे, तो ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद मध्यकालीन इतिहास पर आएंगे दोस्तों, और ऐसे टॉपिक वाइज हम चलते हुए चलेंगे। तो दोस्तों आप वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने सभी दोस्तों में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जो कि INDOLIYA G दोस्तों आप सर्च करना आपको मिल जाएगा, या आपको लिंक भी दोस्तों मिल जाएगा चैनल पर आप देखें। तो दोस्तों वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। Thank you, all the best.